चांग मग्याने नू याद करन विले अनेकां चेरे अखांगे कुमन लग पेंदे हन। बिलाल, अन्जुम्तकी, जफर अली, शेरी साहब, शारेबंसारी, हबीब, शेर अफजल जाफरी अते मैं सोच सोच के हैरान होंदा हां कि मैं इन रबदे बंदे हने एक अब्यागत अते नावाकफ बंदे नू चाट गलना लालेया। कई ऐसे चेरेवी सामने आउंदे हन जिननल केवल दुरूं-दूरूं दोस्ती लान दा समा मिल्या। मसलन जैल करदा मलक फतेखान से आल। उस दा होटल दी एक गुठे कुर्सी मेजडा के बैठना ना वाजब जहा मालूम होंदा। राज सिंगासन उदली वदेरे टुकमी चीज सी। कोठे जितना काद हाथ लाया मैली होन वाली गोरी रंगत कैरां दा हुसीन चेरा मर्दाउं पर शर्माकल हूब हूँ जिमें किसे मुगल जयां राजपूत चितरकार ने लिक्या होवे वतनी पहरावा। एक शाम चुप चाप मेरी कमरे विच मंजी उत्या बैठा सी। मैं कहा सी। तुसी इतने सोने उं तो हड़ी फोटो ता मैं जरूर खिचनी है। उस्तों बाद जदों वी हूँ मेनू आउदेयां जांदेयां वेखदा किते लुक जांदा। फोटो की खिचनी सी। मैं अदेये अफसर दे खान सामे वांग दिस्दा सी। एह मनुख मैनू आलमगीर छोहां दा मालक जा पया। उस दे सांग बैके मैं अपने आपनू तर्ततों गेठ को उच्चा महसूस कीता। मैनू जीवन विच कुछ आलमगीर हस्तिगानू नेडेयों वेखन दा सुपाग मि गांदी जी, टैगोर, कश्मीरी पाशा दे महा कवी गुलाम एहमद महजूर, बंगाली साहितकार, खेती मोहन सैन आदिक। मैं इस नतीजे ते पुझे हां के जिस तर्तते एही लोक विचर दे हन उस दा ग्यान केवल उनन दियां रचनावा पढ़के ही नहीं सगों उनन द पाशावादी यते हानी सूचक वस्त है, एदा कलेवर संसारिक मोनल नथी होया पया है, एसे कार निजदियां पांत पांत दियां वनंगिया नहीं, अते पदर पेदवी मामूली हन, पर हास विच निरलेपता, मुक्ती, अते उडारी है, ताइयों एदे पांत पांत दे रं अंदाजा बह खुबी उस दे हासे तो लाया जा सकदा है, मैं विख्या है, कि हास उपरोकत महापुर्श्यां दी सब तो वड़ी तफरी सी, इसे नालो हो अपने थकेमे लाँ दे, अपने कामनों ते जिवे संसारनों वी खेट जही बना छट दे, विचार अते शबत दे सा ताख पर देंदी, उना दे वेलडे अते आप महारे वारतालाप विच उह करामाता लेयाँ दी, जो उना दिया करतां तो वी किते उचेरियां सन। कुन हादतीक जुआन अखां मेरे अंदर दे इंसाननों नंदर दियां जाप दियां सन। मेरी वड़े आई एस गाल विच सी के मैनू ओधियां अखां तो डार नहीं लगा, मैनू ओना विच ओह को जलब दा जो मैं आप टोल दा सां, अते मैं दिलों मनू डाक्टर नजीर दे कतन दी ताईद कर लग पया, साच मुच एह बड़ी मर्दूम खेज तरती है, उस शाम मुच जदू चांगतों वापसा के असीं तकी अंजुम दे कारी कठे होए, ताई शेर अफजल जाफरी ने हासे ते चूल दी छेबर ला देती, उस विच ओडोल जहे कवतावा छेड़ पया, मुचायरा चल पया, तकी अंजुम ने ओड़क दियां दुखान तक कवतावा जफर ने रोमानी, कुल दस पंदरा अदमी बेठे सन, पर ऐसा रसीला समा, उगे तों उगे मुचायरें वेच वी कदे कदाई ही बज़दा है, अते फिर जदू मीरे मुचायरा, शेर अफजल ने अपनी घजल सुनाई, ताईक के किशेर गगना दियां उडारियां लैन ल जाफरी नू अपनी चांग देश दी बोली उपर अखोट मान है, अते उस दी रसना उपर ए बोली पंजाब दी सब तो मिठी, अते समराथ बोली बान जांदी है, पारोहो लेखदा उर्दू वेच है, मेरी जाचे एदा कार्न ही नपावना नहीं, ओ अपने देश दी मिठ अती राष्टर पाशा उर्दू नू प्रबल बनोना अपना करताव समझदा है, उर्दू नू सीमत नहीं, व्यापक टांग नाल वेखदा है, ओधी चोल नू चंगी शब्दां, अलंकारां अते तुलनावन नाल परदा है, जिवें की अग्या उंदियां सह सुबाद दू वक्त ने बख्षा, एक दिया और मुस्कुराया है, जिल मिले पॉंगों से चमकी सातें, सुर्मई लम्हों के धारे सच गए, काली काली खामुशी के कान में, शेर अफजल के बुलारे सच गए, ये बुले का मिसरा ये बाहू की बानी, हुसन उसका मिसरीला, और किसमत किना कल जुग में कहलाए, लाज महल की रानी, एहे काड़ां ओहो अजेहे फब में ते जडाउटा अंगनाल करदा है, के वड़े तों वड़े नुकता चीना नू वी माडिया नहीं लग दिया, एस अनूखी रंगत ने ओधी कविता नू परपूर शलागा दिवाई है, हिंदी उर्दू विच लिखन वाले दूजे कई प्रतम श्राणी दे पंजाबी लिखारियां ने वी अजेहे प्रयोग कीते हन, पर मनना पवेगा के बहुता सफल नहीं हुए, अपनी जबान ले धूर दराडियों, नवे शब्द टोटो के लायाउना सुबावक अते प्रवान का रबिंद्र नाथ टैगोर ने लगपग 60,009 शब्द बंगाली पाशाविच पाधते, पर बेगानी पाशाविच नमा लफज पान विळे लगा तार खब्बे सजे वेखना पैंदा है, अन्तां दी कारीगरी करनी पैंदी है, एसे कार्ण मैं सोचदा हां कि जे आपनी आव जर सकया, तां दोश उस दा नहीं, सगों उना हलातां दा है, जिननने बुले ते वारस देया वारसा नू एस जोग विच अजीब टांग नल थड़का ते पुंदला चड़्या है, उस तों अगली रात, चांग विच मेरी अखीरली रात, जदों हबीब बैंक दे मैनेजर स जाहिब दी कोठी विच तारें दी चाहेट समी त्रीस दा नगारा वज्या सी, तां शेर अफजल फेर फुलचडियां ते महताबियां वांग छुट छुट पया, उस दी शक्सियत दी महक नू मैं केमे ब्यान करा, मेरी ताक्त तों बाहर है, जि मैनू डायरी लिखन दा सह जोरत हासल कर चुक्या है, पर चांग दे सम्मी नाच गे, ओहो कोई चीज नहीं, मेरे कथन दी सच्याई नू ओहो सजन परक सक्दे हन, जेना इहे नाच अपनी अखी विख्या है, दरसल सम्मी मुट्यारां दा नाच है, एस दी गती ले ते ताल सुबक अते महीन है, उस द दे विच पंगडे वाला खरूद बिल्कुल नहीं, आज यहे मर्दां दे पले आ पया है, तां इस गलती जिम्मेवारी केवल मुसल्माना दी मजभी तांग नजरी उपर थपी नहीं जा सक दी, मेनू कोल बैठे होई एक बज़र्ग ने दस्यासी क्योना दे बच्पन दे पड़ियां लिख्याने इना चीजानों असब अते अशलील करार दे देता, ते शहर ना दी देखा देखी, जटियां वी हाटके बैगें गाल ठीक ही जाप दी है, मेनू याद है के जोदों अध्यापक बढ़के, मैं शान्ती ने केतन पुझा, तां उत्थो दे बंगाली म उन्डे कुडियां ने मिथों पंजाबी लोक गीतां बारे सवाल पुझे, ते मैं सोची पैगया सां, पर ये लोक गीत सौरी की बड़ा हूं देने, देश आजाद हून पिछों, सडे पार्ती पंजाब विच, पंजाबी पाशानों चंगा मान मिलेया है, विकास दियां र क्रित मनुविर्ती दे लचन पूरी तरा दूर हो गए हन। ते पावे परियोगवादी, पंजाबी साहे तते सब्याचारदियां सुचियां लिहां त्याग के, अंग्रेजी कदरां ते हिंदी शब्दावली दे इतना दीन होके लिख दे हन, जिवें देल दी किसे नुकरे, पंजाबी होन दी हालां भी नमोशी होवे। अते ना ही समाजवलनों उधी प्रफुलता लई कोई उपराले किते गए हन, एस गालनों वेख उदरती तौरूते दिलनों बड़ा दुखोंदा है, पर नाल एक गलती तसल्लिवी होन दी है, ओ हे किस सब्याचारक विर्से नुझे निखा रहा नहीं, तक कटो कट अरतीन दी पंजाबी बोली, खरी ते नरोई हुंदी है, देल ठार दी है, अते इसे तरा लोक गीत गाउन, अते लोक नाच नचन दा टांगवी ठेट ते सुबावक है, ओधी टांगबा नहीं मरोडी जांदी, मर्दा दा जनाने टांग नाल नचना सुनन विच आउना वर्जित सी, बाल गंदर्व नाम का बिनिता हमेशा इस्तरी पाठ खेट दे सान, अते उना दी लोक प्रियता दा अंदाजा एस गलतों लाया जा सकदा है, कि उना दे कीते वेश शंगार महाराश्ट्री तीमियान ली फैशन बन जान दे सान, चांग दे ही सम्मीत त आउना शादियां दी परमार सी, एस कारण इनननु सेरखुरकन दी वेहल नहीं सी, पर फेर वी परदेसी महमान दी फरमाईश पूरी करंदले उना होर सबना फरमाईशान नू पिछे पादेता, दो कंटें ली आउन दा गुलजार नू वादा दित्तोंने, और मैंनू सावे रंगदियां पगां, चिट्टे रेशम दे पिंडलियां तीक लम्मे कुड़ते, बोतली सावे रंगदियां तैमतां, एक दो दे हाथ चिम्टे, बाकियां दे हाथ खड़तालां, जैसे जुआनने विशेश करके इस्तरी नाचन चना सी, ओ एन विचकार सी, सुल्फे से दी लाट वांगर सुबक, मलूकडा ते सोना, तोल्ची दे टमक्यां ते टमकां दे दारते, चिम्टे ते खड़तालां वाज़िदियां, अते बिजली दी रफ्तार देनाले हे लोक निखड़ते, तोड़े लेंदे, पहला पौंदे ते चाट फेर इको कतार विच दायर मार के, जमीननू पैरां दे अंगूठे अनाल टोक दे, इंज हरकत कर दे, जिवें किसे पईये वाली गड़ी उत्ते सवार हुन, तोल्ची अखोनी तालां दा सागर अपने हत्था विचे समोई खड़ा सी, ना हो बाता टोर्दा ते ना ही ओधे मुँ उपर ले समातर कोई पावां दा, इंज सपाट सी ओधा चेरा जिवें किसे खुलिगां अखां वाले मुर्दे दा होए, ओधी सारी दी सारी चेतना ओधे टोल विच सी, पेड़ दे आलेदवाले चोखी विथचाड के सोफियां ते कुरसियां दियां कतारां विचियां सान, सैं छोटे वड़े अमीर ते गरीब जुड़े होई सान, पेड़ा मामा उपर कोठी दे बरांडे विच चिकां पिछे अलोप होके वेख रहें सान, जिस महमान ली इतना उचेच कीता गया, ओहो खीसियों खाली सी, इस खामी दी पूर्ते ले हर पासियों दोस्ता मित्रां दे नावां उपर व पुलजार अते शेर अफजल जाफरी, मेरा जी कीता कटोका टेक दसारुपयां दी वेख शेर अफजल दे नादी ही पाछड़ा, पर नोट नायक दे हाथ फड़ां देया, अचानक मेरे मुहो निकल गया, पाकिस्तान दे कलावंतां दी वेख, अते जदों ने नशर कीता, ता हर पासे ताडियां गोंजुठियां, अंत मेरी शानवे चिशेर अफजल ने तकरीर कीती, पारोदा मैंनू एक लफज भी याद नहीं, रात दे बारा वज़ चुके सन, स्वेरे छे वजे मैं सरगोदेर वाना हो जाना सी, मैं न लोकां तो केवें सदा ले रुखसत जड़े कालतीक मेरे लिए अजनभी सन, अते हुन सके वीरा वांग प्यारे हो गय सन, गुलजार, तक्की, अंजुम, साबर, बिलाल, इन सबननू केवें खुदाहफज आख सकांगा, मैं इन सोचां वीच डुब्या होय सन, पर फिर मैंनू भी बोलना पया, इतना देल दिय जड़े रदी कागज वांग तो अड़े शेर दियां सडकाउं ते आड़ गया सा, तुसां चोकलेया, चोन साफ करलेया, अते उस उपर अखर पाने शुरू कर देते, इतना पारा कर्छडेया जेसनू अखर पापा के, इस कागज ने ता ओड के फिर अगे जाना है, होने के कीन हो गया, पई हिंदूआं विच भी मोमिन हैन, खोरे देल दियां केडियां रंजशां ते तलखियां ने उन्नू इह वाकेंड ते मजबूर किता, कि उन्ने व्यांग किता सी, किते उ मेनू गल्त टांग नालता नहीं सी वेखदा रहा, किते मैं उदे बारे मोगालते वि अधियां इहू गल्त सोचदा रहा